नमस्ते, आओ आज अपन हेल्दी और प्रोटीन से भरपूर ब्रेकफास्ट बनाते हैं। तो इसको बनाने के लिए ना मैंने Moong लिए 1 katori और उसे सारी रात पानी में भिगो के रखा। फिर उसका पानी निकाल करके और उसे जार में डाला। साथ में ही लहसुन, Hari mirchi, अदरक इनको भी डाल दिया। और मैंने आधी कटोरी के करीब मैंने ये डाले हैं Soyabean, इसको भी रात को पानी में भिगो के रखा था। फिर मैंने Paneer डाला है, इसे मैंने वापस गर्म पानी से निकाला है और रफली चॉप कर दिया है। हरी चटनी मेरे पास बनी हुई थी तो मैंने वो एक्स्ट्रा पड़ी थी मेरे पास तो मैंने इसे डाल दी है। आपके पास नहीं हो तो कोई बात नहीं। फिर मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाला और इसे जार में चला लिया। फिर ऊपर से नमक डाला है, Haldi डाली है, थोड़ी सी मैंने लाल मिर्च डाली है। हरी मिर्च डाली है इसलिए लाल मिर्च कम डालेंगे, नहीं तो तेज़ हो जाएगा। फिर मैंने भुना हुआ Jeera डाला है और इसको खटाई के लिए मैंने इसमें एक नींबू निचोड़ लिया है। फिर इसको एक बार वापस अपन इसे चर्न कर लेंगे ताकि ये पूरा मसाला इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। इस तरह से अपना ये बैटर बन करके तैयार हो जाए। ये हो गया है ना, देखो एकदम से अच्छे से। फिर अपन appe वाली ट्रे लेंगे और उसे अपन गैस पे रखेंगे। गैस पे रख करके उसमें मैंने Ghee डाला है। Ghee डाल करके उसमें मैंने राई डाली है। राई डालेंगे उसमें, जब राई चटक जाए तो फिर अपन इसमें मीठे नीम के पत्ते डालेंगे। मीठे नीम के पत्ते डाल करके जो अपन ने ये बैटर बनाया है ना, ये भी ऐसे चटक गए। अब अपन इसमें जो बैटर बनाया है वो अपन इसमें अच्छे से सेट कर लेंगे। इस तरह से चम्मच से ले लेकर के अपन इसमें अच्छे से सेट करेंगे। थोड़ी ही देर में इस सारे में अपन सेट कर देंगे। फिर 2 से 3 मिनट में है ना ये बन करके तैयार हो जाएँगे। तो बहुत ही इजी और सॉफ्ट हाथों से अपन इसको लेते हुए इसको अपन इसे पलट लेंगे। थोड़ा Ghee लगा देंगे ऊपर ताकि दोनों तरफ से Ghee लगेगा तो ये टेस्ट में बहुत अच्छे होंगे। वैसे तो ये नॉन स्टिक है, इसमें ना लगाओ तो भी चलेगा, पर टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं इसमें थोड़ा सा Ghee लगा ही रही हूँ। फिर अपन इसको इस तरह से पलट लेंगे। पलट करके दोनों तरफ से सेक लेंगे। अपना प्रोटीन से भरपूर ब्रेकफास्ट रेडी है। इसे सॉस के साथ, चटनी के साथ, जो मन करे उसके साथ आप सर्व करो और खाओ। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग गई हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक कर देना, और नहीं लगी हो तब भी मुझे कमेंट करके बताना कि आपको इसमें मेरी रेसिपी में क्या कमी लगी है। और नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। आप मेरे को एक भी कमेंट करके बताते हैं कि आपको ये कैसी लगी तो मुझे बहुत अच्छा लगता है।
मुझे अच्छा मोटिवेशन मिलता है। और ये इस तरह से अपनी ये रेसिपी बन करके रेडी हो गई है। अब ये देखिए आप, सॉफ्ट भी है, एकदम सॉफ्ट है और बच्चे भी इजीली खा सकते हैं, बड़े भी इसको आराम से खा करके पूरे दिन एनर्जी मिलती है, पेट भरा हुआ रहता है। तो थैंक यू मेरा वीडियो देखने के लिए।